Hello friends, welcome to current update. दोस्तों यहाँ पे मध्यप्रदेश शिक्षकभर्ती2018 का रूल बुक आ चुका है और नोटिफिकेशन आ गया। ऑफिशियल वेबसाइट में आप जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपके पूरे डाउट क्लियर करूँगा, जो कि आपके पाँच से छः मिनट लूँगा और आपके सभी डाउट क्लियर कर दूँगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए और आगे बढ़ने से पहले वीडियो को जरूर से ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल कलर के बटन को जरूर दबा दीजिए। कौन-कौन भर पाएगा फॉर्म, इसके जवाब मिलेंगे। बी एड डी एड मांगा है नहीं मांगा है, ग्रेजुएशन इंजीनियर के लिए क्या है, टोटल पोस्ट कितनी है, सिलेबस क्या है, तैयारी कैसे करनी है, कैसे पेपर देना है, सारी जानकारियाँ आपको इस फॉर्म में मिल जाएंगी। एज, एज क्या है, नहीं है, दूसरे राज्य वाले फॉर्म भर सकते हैं नहीं भर सकते। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। आगे बढ़ने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे पूरी की पूरी जो रूल बुक आ गई आपको एमपी की ऑफिशियल वेबसाइट पीबी की डॉट कॉम में भी जाकर मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी इसका प-, रूल बुक पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आपको छोटी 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 बड़ी सारी जानकारियाँ मैं देता हूँ। जैसे आवेदन करने की तिथि कब से है, ग्यारह से चालू हो जाएगी और अंतिम तिथि इसकी पच्चीस तारीख होने वाली है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिएगा। और आपके एग्ज़ाम जो है उनतीस दिसंबर से चालू हो जाएंगे, यानी कि दोस्तों उनतीस दिसंबर से आपके एग्ज़ाम चालू होंगे। मामा जी ने पूरी तैयारी की है कि आ, इससे परीक्षा से चुनाव पर कोई असर नहीं होना चाहिए, वोट बैंक में कोई असर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे उनतीस दिसंबर से आपके पेपर चालू हो जाएंगे। और बता दूं कि अन्य राज्य वाले फॉर्म भर सकते हैं, तो ये जनरल कैटेगरी से अन्य राज्य वाले फॉर्म भर सकेंगे अगर उनके पास निम्नलिखित योग्यताएँ दी होंगी। तो यहाँ पे ढाई घंटे का पेपर होने वाला है दोस्तों, और यहाँ पे टोटल डेढ़ सौ question, one hundred and fifty question पूछे जाएंगे और उसके लिए आपको समय दिया जाएगा डेढ़, समय दिया जाएगा पूरे ढाई घंटे। और यहाँ पे क्या सिलेबस है और किस तरह से पेपर पूछा जाएगा वो मैं आपको नीचे बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहिए। और अगर आप बात, अपन बात कर लेते हैं कि आ, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ पदों की संख्या, तो टोटल पदों की संख्या दोस्तों सत्रह हज़ार दी गई है और ये अभी पंद्रह हज़ार पदों के लिए होगी, पूर्ति की जाएगी, उसके बाद सत्रह हज़ार पदों के लिए की जाएगी। न्यूनतम वेतन की बात कर ले तो यहाँ पे छत्तीस हज़ार आपका न्यूनतम वेतन रहेगा और महंगाई भत्ता अलग से दिया जाएगा। तो यहाँ पे पेमेंट आपकी बहुत अच्छी होने वाली है। और निर्धारित शैक्षणिक योग्यता, जिसके लिए सब कम से कम दो से तीन साल से इंतजार कर रहे थे, तो क्या हो सकती है शैक्षणिक योग्यता, तो यहाँ पे स्नातकोत्तर उपाधि तथा उसके साथ बीएड या उसके समकक्ष मांगा है। तो स्नातकोत्तर उपाधि का मतलब होता है पोस्ट ग्रेजुएशन और उसके साथ आपके पास बीएड होना चाहिए। यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा है, ग्रेजुएशन वालों के लिए इसमें कुछ नहीं है और इंजीनियर के लिए भी कुछ नहीं है। और यहाँ पे इस वैकेंसी में पोस्ट ग्रेजुएशन मांग लिया, उसके साथ बीएड भी मांग लिया। डीएड वाले भी इसके लिए पात्र नहीं होंगे, ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ। अब आगे बढ़ते हैं, न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष इसमें दी गई है और अतिथि शिक्षक के लिए कुछ छूट दी गई है और वो सारी चीज़ें इसमें दी गई है। और जैसे अगर पुरुषों के लिए अनारक्षित वर्ग जनरल कैटेगरी से एज की बात कर लूँ तो चालीस है, महिलाओं के लिए पैंतालीस है। और ये सारी एज में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। बाकी सारी जनरल ओबीसी एसटी एससी इनको जो छूट मिलती है वो पूरी छूट मिलती जाएगी। आरक्षण की बात अगर कर ले, आरक्षण की बात कर ले तो जैसे कि हमें पहले से पता था कि पचास परसेंट सीट, सीट जो है महिलाओं के लिए आरक्षित है, तो वो पूरी तरीके से आरक्षित है। और यहाँ पे महिलाओं के लिए पचास परसेंट सीट आरक्षित है। और यहाँ पे general S T S C O B C category के लिए जैसे अभी तक चलता आ रहा था वैसे ही पूरा चलेगा। अब आगे बढ़ते हैं, यात्रा व्यय भुगतान। आपको अगर S T S C category से दिव्यांगजन पिछड़ा वर्ग उनके लिए जो यात्रा भत्ता मिलता है उसके लिए आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, उससे आपको यात्रा भत्ता मिल जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसका सिलेबस और बाकी चीज़ों की बात कर लेते हैं कि ये जैसे ढाई घंटे का पेपर होने वाला है दोस्तों, तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया इसमें भी होगी पूरी पूरी। और अभी मैं बता दूं कि ये अभी लेवल वन के लिए, ग्रेड वन के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ दोस्तों। अभी ग्रेड टू ग्रेड थ्री का नोटिफिकेशन जारी होना बाकी है, जिसमें बी एड डी एड की योग्यता माँगता है या नहीं माँगता, डी एड मांगेगा। और एक में जो सीधी भर्ती होने वाली उसमें कुछ भी नहीं मांगेगा, उसमें ग्रेजुएशन मांगेगा, तो उसका ज़रूर वेट कीजिएगा, जल्द से जल्द उन सभी के नोटिफिकेशन जारी हो जाएँगे। और अगर यहाँ पे जैसे कि ढाई घंटे का पेपर होने वाला और इसका सिलेबस क्या होने वाला, जैसे ऑनलाइन शहरों की संख्या आप केंद्र देख सकते हैं, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, ये सारी चीज़ें दी हुई है। आप यहाँ से आप अपने परीक्षा केंद्र चयन कर सकते हैं। और नीचे चलते हैं कि जैसे कि इसका सिलेबस कैसे होने वाला है, जैसे इसका पेपर कैसे होना है। डेढ़ सौ क्वेश्चन दोस्तों इसमें आने वाले हैं। इनमें से आपके समान हिंदी, समान अंग्रेजी, समान ज्ञान एवं सामाजिक घटनाक्रम, तार्किक एवं अंकिंग योग्यता, पेडागोजी, इनमें से टोटल पचास क्वेश्चन आएँगे और सभी क्वेश्चन एक एक मार्क्स से होने वाले हैं। इसमें कोई भी माइनस मार्किंग नहीं दिया गया है और इसमें से पचास क्वेश्चन आएँगे। और आपने जिस सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएशन किया होगा उस सब्जेक्ट से सौ क्वेश्चन आएँगे और सभी क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन सभी एक अंक के होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिंदी सामान्य से अगर अंग्रेजी से आपने बी ए एम ए किया होगा, जैसे इतिहास से किया होगा और B S C M S C की होगी, रसायन शास्त्र से एम एस सी की होगी, जीव विज्ञान से एम एस सी की होगी, भौतिक विज्ञान से, मैथ से एम एस सी की होगी, तो उससे रिलेटेड आपके सौ क्वेश्चन आएँगे जो कि सौ अंक के होंगे। तो इस तरह से आपके टोटल डेढ़ सौ अंकों का पेपर होगा। तो यहाँ पे इंग्लिश, हिंदी सभी सब्जेक्ट पूछे जाने वाले हैं। आपका सिलेबस काफ़ी बड़ा होने वाला है और यहाँ पे आपकी तैयारी तगड़ी होने वाली है इस पेपर के लिए। अब यहाँ पे अगर सिलेबस की बात कर लें कि सभी हिंदी, इंग्लिश सारे सिलेबस यहाँ पे नीचे दिए गए हैं कि अगर आप इंग्लिश से भरते हैं तो verb tense voice subject verb agreement article composition fill in the blanks adverb error, ये सारे सिलेबस नीचे दिए गए हैं। तो आप इन सारे सिलेबस को अपने अपने योग्यता के अनुसार नीचे से पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कोई डाउट इस पर नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर कोई डाउट बनता तो आप नीचे कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछिए, और कोई भी अगर डाउट रह गया है या तो आप हमसे नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिए दोस्तों। और चलिए दोस्तों यहाँ पे अगर आप पूरा सिलेबस देख सकते हैं, आप आराम से सिलेबस इसका पढ़ लीजिएगा। कोई भी डाउट होगा तो आप ज़रूर हमसे पूछ लीजिएगा। चलिए अगर आपको और कोई इंपॉर्टेंट जानकारी होती है तो वो हम आपको दे देते हैं। तो यहाँ पे आपको पूरा का पूरा सिलेबस दिया हुआ है हर एक वर्ग के लिए, आप जिस वर्ग से भी इसके लिए फॉर्म भरेंगे। और दोस्तों वेट कीजिएगा, अभी ग्रेड सेकंड और थर्ड का नोटिफिकेशन आना बाकी है। तो जैसे कि सरकार ने पहले ही कहा था कि पैंतीस से चालीस हज़ार वैकेंसियाँ आने वाली हैं, तो वो पूरी वैकेंसी आएंगी दोस्तों। और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा दोस्तों और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मैंने आपको जानकारी देने की पूरी कोशिश की है और यहाँ पे पूरा का पूरा सिलेबस दिया गया है और आपके जो फॉर्म भरे जाएंगे वो ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। आपको पी की वेबसाइट से फॉर्म भरना है, एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट से आप फॉर्म इसका भरेंगे। और ये सारी जानकारियाँ थी और इसका फॉर्म कैसे भरना है इसका वीडियो मैं आपको आज शाम तक प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप आसानी से इसका फॉर्म भर सकेंगे दोस्तों। जब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।